हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको फ्रूट custard बनाना सिखाऊँगी। यहाँ पे हमने लिया watermelon, papaya, pomegranate, musk melon half half pomegranate, one fourth musk melon, half half bowl grapes. हमको ग्रेप्स को इस टाइप से अलग कर लेना है ब्रांच में से। ये हमारे ग्रेप्स अलग हो गए हैं और हमको इनको कट करना है नाइफ की हेल्प से। हम यहाँ पर वाटरमेलन को इस टाइप से कट कर रहे हैं नाइफ की हेल्प से। आप भी इसको घर पर ज़रूर ट्राई करें और इस वीडियो के लिए एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इसी टाइप से हमको सारे फ्रूट्स कट कर लेने हैं। ग्रेप्स को हम ऐसे काट लेंगे बीच में से, तो इस टाइप से। हमने हमारे ग्रेप्स को कट कर दिया। अब हम हमारे वन फोर्थ मसक मेलन को कट करेंगे। उसके अपन पहले फाके कर लेंगे, उसके बाद उनको पील कर लेंगे, उसके बाद उनके क्यूब्स करेंगे। तो हम पहले इसकी फाक करेंगे। आप इस तरह से इसको पील करें और फिर इसको कट करें, से बहुत अच्छे होते हैं। कट कर रहे हैं। पहले इनको बीच में से यहाँ पर से कट करेंगे, उसके बाद हम इसको ऐसे कट करेंगे। इसी तरह से हम हमारे सारे मस्क मेलन को कट। अब हम हमारे पॉम पॉमग्रेनेट को कटिंग कर लेंगे। इसके पहले हम इसके फोर पीस करेंगे, उसके बाद इनके सीड्स अलग करेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से। थ्री पीस। हम इसके इसके टू पीस करके इसके भी सीड्स अलग कर लेंगे। हमने वाटरमेलन की भी कटिंग कर ली, पपा पपाया की कटिंग कर ली, मसक मेलन की कटिंग कर ली, पोमेग्रेनेट की कटिंग कर ली, ग्रेप्स की कटिंग कर ली। और अब हम इसके साथ इसका मिल्क रेडी करेंगे custard. हमने इसको इसका टेस्ट के उससे और कलर के उससे हमने अलग अलग फ्रूट्स लिए हैं और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। इसी तरह से आप भी इसको कटिंग करें। थ्री स्पून custard पाउडर लेंगे, थ्री टेबल स्पून। इसको हम कप में निकाल कर इसमें थोड़ा सा चिल्ड मिल्क मिक्स कर कर हमने इसमें मिल्क डाल के इसको हम मिक्स कर लेंगे custard पाउडर को।
ये बनने पर बहुत ही yummy लगता है, आप इसको ट्राई करना। इसको हम मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें गुठले नहीं बने। और यहाँ पर हमने मिल्क को बॉइल्ड होने के लिए रखा है वन लीटर मिल्क। जब ये बॉइल्ड हो जाएगा तो हम इसमें custard powder, custard liquid add करेंगे। ये आप देख सकते हैं इसकी कंटेंसिटी कितनी अच्छी आई है और आप इसको अच्छे से मिक्स करें, इसके नीचे लम्स नहीं रहना चाहिए, ये देख सकते हैं आप।
इसमें लम्स बिल्कुल नहीं है।
आप देख सकते हैं फाइव फ्रूट custard में। पर हमारा मिल्क बॉइल्ड हो गया है। अब हम इसमें शुगर डालेंगे वन बाउल। यहाँ पर हमने शुगर डाल दिए यहाँ पर वन बाउल। इसमें हमने शुगर डाल के हमने इसको मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें custard का थोड़ा थोड़ा लिक्विड मिक्स करेंगे और मिक्स करते जाएँगे, डालते जाएँगे। इस आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आ रहा है हमारे custard मिल्क का। इस तरह से आप भी इसको मिक्स करें, ये बहुत अच्छा लगता है बनने के बाद। हम इसको मिक्स इसलिए करते जाते हैं ताकि इसमें लम्स नहीं आए, इस जिससे है ना अपन इसको चलाते हैं ना तो इसके लम्स सारे टूट जाते हैं। ये हमारे custard अच्छे से पक गया है, गाढ़ा हो गया है, ये अच्छे से गाढ़ा हो गया। आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा गाढ़ा हुआ है। ये ठंडा होने पे और गाढ़ा हो जाएगा। ये कितनी अच्छी कंटेंट है। आप इसी इसी इस पे गैस बंद कर दें, इसी
स्टेज पे गैस बंद कर दें।
इसी स्टेज पर गैस ऑफ कर। हमारा custard ठंडा हो गया। अब हम इसमें फ्रूट डालेंगे, मस्क मेलन, पोमग्रेनेट। इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है और देखने में भी बहुत ब्यूटीफुल लगता है ये। ग्रेप्स, पपाया, वाटरमेलन, इनको हमने सबको डाल लिया है। अब हम इसको मिक्स करेंगे। ये बहुत अच्छा लगता है बनने के बाद। आप इसको समर्स में ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही yummy लगता है। इसका कलर भी देख सकते हैं आप, कितना अच्छा आया है। टेस्ट करके बताओ।
हम्म।
yummy लगा yummy?
हाँ।
टेस्टी yummy लगा टेस्टी yummy. जल्दी जल्दी आपका फिनिश करो। ये इब्राहिम भाई का कस्टर्ड है। इब्राहिम भाई जल्दी से खा के बताओ कैसा लगा आपको? देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कितना yummy एंड टेस्टी हमारा फ्रूट custard फ्रूट custard बन के रेडी है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें अपने घर पर इस और कमेंट में बताएँ आपको करें। Thanks for watching my video.
फिर से बोल like share and subscribe.
Like share and subscribe ज़रूर करें। इस thanks for watching my video और कमेंट में बताएँ आपको कैसा लगा।